हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आपका फिर से एक बार मेरे यूट्यूब चैनल में। आज की इस वीडियो में जैसा कि आप सबको पता है कि railway NTPC के 30 तारीख का फर्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम है जो समाप्त हो चुका है, उसके जो आज की शिफ्ट में जो फर्स्ट शिफ्ट में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उसके बारे में डिस्कस करते हैं कि आज की शिफ्ट में कौन-कौन से क्वेश्चन आए हैं। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन याद है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कर देना उस क्वेश्चन का, ताकि जो भी स्टूडेंट मेरा वीडियो देखेगा उसको बेनिफिट मिल सके। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ नीचे दिए गए रेड कलर बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर लेना और बगल में स्थित बेल नोटिफिकेशन आइकन को प्रेस कर कर ऑल पर क्लिक कर देना, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूंगा तो सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच सके। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन ये आया था, राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होती है? तो इसका राज्यसभा में सदस्य की न्यूनतम आयु कितनी होती है, इसका राइट आंसर था थर्टी ईयर यानी तीस साल। इसके बाद में इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है, सी आर आर का पूरा नाम क्या होता है? सी आर आर का पूरा नाम होता है केस रिजर्व रेशियो, ये इसका पूरा नाम होता है। इसके बाद में हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्न में से कौन सा खिलाड़ी फुटबॉल से संबंधित नहीं है? यानी ऐसा कौन सा खिलाड़ी है जो फुटबॉल से संबंधित नहीं है? इसका राइट आंसर है option number D, Michael Schumacher. इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति का जो कार्यकाल होता है वो कितने वर्ष तक का होता है? यानी राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? ऑप्शन है, इसका राइट आंसर है पाँच वर्ष का। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नील की खेती की दो प्रमुख पद्धतियां निज और कौन सी थी? तो नील की जो खेती होती है उसकी प्रमुख दो पद्धतियां निज और रेत थी। इसका राइट आंसर क्या है? रेत। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोरक्को की राजधानी कौन सी है? यानी मोरक्को है उसकी राजधानी कौन सी है? ऑप्शन नंबर, इसका राइट आंसर है डी, रबात इसकी राजधानी है। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से भारत के किस राज्य की विधानसभा सीटों की संख्या सर्वाधिक है? यानी जो उत्तर प्रदेश है इसके विधानसभा सीटों की संख्या सर्वाधिक है। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, पद्मा जो नदी है वह किस देश से बहती है? यानी जो पद्मा नदी है वह किस देश में बहती है? बांग्लादेश में इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा का पहला आम चुनाव कब हुआ था? यानी जो लोकसभा उसका पहला चुनाव कब हुआ? उन्नीस सौ इक्यावन में और बावन में हुआ। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेरहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? यानी जो तेरहवां वित्त आयोग है उसका अध्यक्ष है डॉक्टर विजय एल केलकर। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अधिवेशन कहाँ हुआ? यानी जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का है वो पहला अधिवेशन कहाँ पर हुआ? बॉम्बे में। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य और बृहस्पति ग्रह के बीच की दूरी कितनी है? यानी सूर्य और बृहस्पति जो ग्रह है इन दोनों के मध्य की दूरी कितनी है? सात सौ अठहत्तर पॉइंट पाँच मिलियन किलोमीटर है। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य विधानसभाओं के चुनाव का दायित्व किसका होता है? यानी राज्य में जो विधानसभा चुनाव करवाते हैं वह दायित्व किसका होता है? केंद्रीय चुनाव आयोग का होता है। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति लोकसभा के कितने सदस्यों को मनोनीत करता है? यानी जो भारत का यानी जो भारत का राष्ट्रपति है वो लोकसभा के कितने सदस्यों को मनोनीत करता है? दो को। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कलकत्ता क्रिकेट एवं फुटबॉल क्लब यानी CC Calcutta cricket football club FC यानी फुटबॉल क्लब की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ बहत्तर में इसकी स्थापना हुई। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण यानी F S S A I का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? इसका मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? न्यू दिल्ली में। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका में राइबोसोम की खोज किसने की? यानी जो कोशिका है उसमें राइबोसोम की खोज किसने की? जॉर्ज इमली पेलाडे ने की। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉर्नर किक शब्द का प्रयोग किस खेल में होता है? कॉर्नर किक शब्द का प्रयोग फुटबॉल खेल से संबंधित है। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहला संसद निचला सदन कहलाता है। तो पहला संसद निचला सदन क्या कहलाता है? लोकसभा कहलाता है। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्विट्जरलैंड की मुद्रा का क्या नाम है? यानी जो स्विट्जरलैंड की जो मुद्रा है उसका नाम है स्विस फ्रैंक। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, शीर्ष ग्रंथि क्या स्रावित करती है? जो शीर्ष ग्रंथि है वो क्या स्रावित करती है? मेलाटोनिन स्रावित करती है। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाइट्रस ऑक्साइड एच एन ओ टू का आयनीकरण नियतांक कितना होता है? इसका चार पॉइंट पाँच गुणा दस की पावर माइनस चार आयनीकरण नियतांक होता है किसका? नाइट्रस ऑक्साइड का। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, त्वरण ज्ञात करने का सूत्र कौन सा होता है? त्वरण ज्ञात करने का सूत्र होता है वेग पर टाइम, यानी वेग प्रति समय। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो सीमेंट होती है उसका मुख्य घटक कौन सा होता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, चूना पत्थर, चिकनी मिट्टी और जिप्सम। इन तीनों का मुख्य घटक किसका है? सीमेंट का। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो मांड नृत्य है वो कहाँ की लोक नृत्य शैली है? जो मांड नृत्य है वो राजस्थान की लोक नृत्य शैली है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? जो भारत का उच्च न्यायालय है, मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, तारापुरा नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र कहाँ पर स्थित है? जो तारापुरा नाभिकीय संयंत्र महाराष्ट्र में स्थित है। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो इंडियम तत्व होता है उसका परमाणु संख्या कितनी होती है? 49 होती है। जो इंडियम तत्व है उसकी परमाणु संख्या कितनी होती है? 49। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल का मुख्य उद्देश्य क्या है? इसका राइट आंसर है ओजोन परत का संरक्षण करना। ये किसका उद्देश्य है? मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल का। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो ब्रोमीन है उसके परमाणु में प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी होती है? इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर डी, 17 होती है प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉनों की संख्या। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी एक अक्रिय गैस है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, रेडॉन। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा पदार्थ कांच को नीला रंग देता है? यानी ऐसा कौन सा पदार्थ है जो कांच को नीला रंग देता है? इसका राइट आंसर है option number B, cobalt oxide है जो कांच को नीला रंग प्रदान करता है। कांच को रंग प्रदान करने वाले कुछ मुख्य कारक हैं। क्रोमियम और ऑक्साइड का जो घटक होता है वो कांच को हरा रंग प्रदान करता है। मैग मैग्नीज डाइऑक्साइड है वो लाल रंग प्रदान करता है। आयरन ऑक्साइड है वो भूरा रंग प्रदान करता है और जो कोबाल्ट ऑक्साइड होता है वो नीला रंग प्रदान करता है। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान में कितने प्रकार के आपातकाल का प्रावधान किया गया है? तो इसका राइट आंसर है तीन, तीन आपातकाल का प्रावधान किया गया है। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेरहवां संविधान संशोधन से संबंधित है। उसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, पंचायती राज से। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, गणतंत्र में अंतिम शक्ति किसके पास होती है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जनता के पास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो पोलियो जो रोग है ये किसके कारण होता है? इसका राइट आंसर है डी, विषाणु के कारण होता है। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस प्रदूषक द्वारा वृक्क रोग होता है? यानी जो प्रदूषक है, ऐसा कौन सा प्रदूषक है जिसके द्वारा वृक्क रोग होता है? इसका राइट आंसर है कैडमियम। इसका जो सिंबल होता है वो सी डी से डिनोट किया जाता है। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, रडार के आविष्कारक कौन है? जो रडार है उसके आविष्कारक कौन है? इसका राइट आंसर है option number D, H A H Taylor तथा लियो सी यंग, ये रडार के आविष्कारक है। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्सरे जो होती है उसका उत्सर्जन के रिवर्स प्रभाव को क्या कहते हैं? यानी एक्सरे को जो रिवर्स प्रभाव डालती है उसे क्या कहते हैं? इसका राइट आंसर है option number D, photo electric प्रभाव। दोस्तों आज की वीडियो हमारी इतनी थी। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन याद है तो प्लीज़ उसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कर देना, ताकि जब भी कोई न्यू स्टूडेंट मेरा वीडियो देखेगा तो वह कमेंट पढ़कर उस क्वेश्चनों को हल कर सके। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे दिया गया रेड कलर के बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर लेना और बगल में स्थित बेल नोटिफिकेशन आइकन को प्रेस कर कर ऑल पर क्लिक कर देना, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूंगा तो सबसे पहले आपके पास उसका नोटिफिकेशन पहुंच सके। तो चलिए गाइज, आज की वीडियो हमारी इतनी थी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care friends.
Video देखने के वास्ते थैंक यू भाई लोग। है ना, भी इसको लाइक भी करो भाई, कमेंट भी करो और सब्सक्राइब भी करो। ये तुम्हारा अपना चैनल है दादा।
अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना ताकि जब मैं ऑनलाइन आऊँ तो तुम्हारे फोन की भी घंटी बजे। <laughs>